मेरी राखी की दूर कभी होना कमजोर मैय देदो कलाई बेहन आई है मैय देदो कलाई बेहन आई है कितना रिष्टा है पावन महीना भी सावन मैय खालो मिठाई बेहन लाई है मेरी राखी की दूर कभी होना कमजोर हेलो फ्रेंड अगर आप भी इस तरह की रक्सावंदन वीडियो पोजेक्ट बनाना चाहते हैं तो मेरे वीडियो को लास्ट तक देखिए तो चलिए काइन मास्टर ओपेन कर लेते हैं काइन मास्टर ओपेन करने के बाद फिंस यहां पे आपको प्लस पे क्लिक करना है अपनी वीडियो की रेशियो ले लेना है 60 to 9 उसके बाद यहां पे आपको मेडिया पे क्लिक करना है मेडिया पर क्लिक करने के बाद फिंस यहां पर आपको अपनी वीडियो की बैग्ग्राउंड चूस कर लेनी है तो मैं अपनी वीडियो की बैग्ग्राउंड यहां से फटाफट चूस कर लेता हूं वीडियो वेगरांग चूज करने के बाद फेंस यहां पर आपको यहां पर आपको यहां पर आपको कलर फिल्टर पर जाना है और यहां से इसे ब्लैका इनवाइट कर देना है तो मैं सब वीडियो को यहां से ब्लैका इनवाइट कर देता हूँ कि उसके जारी आपकी जितनी वीडियों सबकिंग आपको सब्सक्रियु और तो फिन्स मैंने रहां सब वीडियो पर स्टार्ट पोजिशन और स्टार्ट पोजिशन अच्छा सेट कर लिया है उसके बाद फिन्स यहां पर आपको वीडियो की मिडियो पर यहां पर टांजिसन एफिक्ट दे ना अपने जहतनी वीडियो को यहां पर आपढ़ कर सकते हैं तो इसे यह अगर मैम ना हो तो यहां से यह टा उनलूड कर सकतें यहां से क्लिक करके यह क्रोमेटिक जूम यह Transition Effect आप डॉनलोड कर सकते हैं तो मैं फटा-फटा अपनी सब वीडियो पर Transition Effect दे देता हूं Transition Effect देने के बाद फेंस यहां पर आपको आपकी जितनी वीडियो है सब के लिए इन्थ एक बरावर कर लेना है तो मैं वीडियो के लिए इन्थ सेम कर लेता हूं आपको इस तरह से कर लेना करने के बाद फेंस यहां पर आपको लेयर पर जाना है मीडिया पर जाना है और यहां पर मैंने एक टेंपलेट बनाई है जिसकी लिंक मैंने वीडियो की डिसक्रिप्शन में दे दी है वहाँ साब उससे डाउनलोड कर सकते हैं इस template को मैं यहाँ पर add कर लेता हूँ और इसे full screen कर लेता हूँ करने के बाद fence यहाँ पर नीचे scroll करके आना है यहाँ पर आपको template की layer पर click करना है और यहाँ से इसकी chroma key को आपको enable कर देना है तो मैं इसकी chroma key को यहाँ पर enable कर दिया करने के बाद फेंस यहां पर आपके यहां पर देख पारे सेयर अप्सें इसे यहां पर क्लिक करना यहां से इसे एक्सपोर्ट कर लेना है एक्सपोर्ट होने के बाद मैं आगे की पोसेशिंग आपको बताता हूँ एक्सपोर्ट करने के बाद आपको बैक आनी है बैक आने के बाद फेंस आपको फिर से प्लस पे क्लिक करना है और अपनी वीडियो की रेशियो ले लेना है और उसके बाद फेंस यहाँ पे मेडिया पे क्लिक करके आपको एक ब्लैक कलर की बैक ग्राउंड यहां से सिलेक्ट कर लेनी है और उसकी lane थोड़ी से आपको बढ़ा देनी है जहां तक आप status बनाना चाहते हैं बढ़ाने के बाद fence यहाँ पे आपको फिर से layer पे click करना है media पे click करना है और अभी जिस video को आपने export किया था उस video को यहाँ पे आपको add कर लेनी है तो मैं इस video को यहाँ पे add कर लेता हूँ और इसे full screen कर लेता हूँ करने के बाद fence यहाँ पे video की layer पे आपको click करना है और click और click करने के बाद fence यहाँ पे आपके इसकी chroma key को enable कर देना है तो मैं इसकी chroma key को यहाँ से enable कर देता हूँ करने के बाद इसकी को मकी को अच्छा से यहां पर एड्जेस कर लेना तो मैंने इसे यहां पर इस तरह से एड्जेस कर लिया करने के बाद फेंस आपको फिल्च से लेयर पे जाना है मेडिया पर जाना है और यहाँ पर आपकी जो राखी है राखी पर आपको कुछ इमेज यहाँ पर सेट करना पड़ेगा है तो इस इमेज को यहाँ पर आपको सेट करना है मैं कुछ इमेजेस यहाँ सेट कर लेता हूँ तो इस image को मैं यहाँ पर इस तरह सेट कर लेता हूँ करने के बाद यहाँ से ठी डॉट पर क्लिक करके send to back कर देना है और उसके बाद यहाँ से scroll करके आना है slide करके आने के बाद यहाँ पर यहाँ पर इमेज जहाँ पर change हो रही है वहाँ पर आपको इसकी layer को यहाँ से cut कर देना है cut करने के बाद फिर से layer पर क्लिक करना है media पर क्लिक करना है और next image आपको यहाँ से फिर से ले लेना है तो मैं next image यहाँ से ले लेता हूँ next image लेने के बाद उसी वे इस तरह से यहाँ पर set करना आपको यहां पर सेट करने के बाद यहां से फीड़ पर क्लिक करके इसे भी सेंट टू बैक कर देना है उसके बाद इसे भी स्लाइट करके आपको देखना है कहां पर यह एंड हो रही है यहां पर चेंज हो रही है उसके फिल से लेयर पर क्लिक करना है मेडिया पर जाना है फिल से नय तो यहां से एक एफक्ट आपको यहां ले ले लेता हूं और इसे यहां से शेट कर दिए हो और इसे यहां से फुल स्क्रीन कर लेना है करने के बाद इसके लिए क्यों प्र Solid-arta Top अब जाना है। ए पी पी आई है पी राखी लिखने के बाद फेंस यहां से इसे अब डाउन कर देना उसके बाद यहां से इसे उके कर देना है उके करने के बाद यहां पर इसे रोटेट करके फेंस यहां पर इसे थोड़ा बड़ा कर लेना है और यहां पर इसे शेट कर लेना है और यहां पर सेट करने के बाद इसे यहां से अच्छा सा फॉंट ले लेना है तो मैं यहां से एक अच्छा फॉंट ले लेता हूं लेने के बाद यहां से इसे कर देना है और यहां से इसकी सैडो को आफ कर देना है और उसके बाद एक अच्छा सा कलर लेना है मैं यहां से यह में आप मुझत इसके लिए इसके लें वीडियो कि इंट अपको बढ़ा देनी है मौल उसके बात का कि यहां सांग निल्क कर सकते हैं एड करके यहां पर उसे ओड is इसे घर कर सकते हैं उसके लाइक कमेंट करना वीडियो के सलया कमेंट मकसे बताना जरूर अब तक के लिए मेरे वीडियो देखा उसके लिए बहुत बहुत सुक्री है